हाथो गाइज मैं आप लोग को जो वीडियो इडिटिंग आज सिखाने जा रहा हूँ इस वीडियो में वो वीडियो स्क्रवार रहा है तो आपका भी इस इस टारम प्रोफाइल पर अच्छा खासा वीव आ सकता है क्योंकि यह AI द्वारा बनाया गया है इसलिए इसको बनाना बहुत ही आसान है तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं आपको पहले इस टेप में ओपन करना है गूगल अप्लिकेशन गूगल अप्लिकेशन ओपन कर लीजे गूगल अप्लिकेशन ओपन करने बाद सर्च वाले टैप पर क्लिक करके यहां पर आप सर्च कर लीजेगा Bring Image AI सर्च कर लीजे सर्च करने बाद पहला वाला वेबसाइट जो आएगा जिसका नामे Image Creator इसे पर आपको क्लिक कर देना है क्लिक करने बाद थोड़े दिर में वेबसाइट ओपन हो जाएगा अगर आपको Microsoft Bing Image Creator from Designer में Sign Up करना नहीं आता है तो मैं Pin कर दूँगा Comment Box में वहाँ से आप Video देखकर आसानी से आप यहाँ पर Sign Up कर सकते हैं तो यहाँ पर जो आपको लिखना है मैं वह Comment Box में Pin कर दूँगा वहाँ से आप Copy करके यहाँ पेस्ट कर दीजे पेस्ट करने बाद यहाँ पर देखिए जो प्रिंस इडिट से लिखा है यहाँ पर आप अपना नाम लिख लीजेगा और यहाँ पर जो आयोध्या and 22 नमबर लिखा है 22 नमबर जगां 22 के जगां आप जो नमबर लिखना चाहिए लिख लीजेगा उसके बाद आपको create वाले option पर क्लिक कर देना है यहाँ पर थोड़ी देर में photo बना के दे देगा है आप यहाँ पर थोड़ी देर wait कर लीजेगा तब मैं आगर कई टेप आपको बाता हूँ यह देखिए photo बना के दे दिया है जो आपको अच्छा लगता है यहाँ से आप download कर लीजेगा मैं मुझे चोथा वाल अच्छा लग रहा है इसी पर आपको click करना है click करने बाद थोड़ी दिर में image open हो जाएगा three dot वाले option पर click करके आपको download कर लेना है जो image download हो जाए आपको back आजाना है back आजाने बाद आपको open करना है insert application आप play store से download कर लीजेगा insert application open करने बाद यहाँ पर आपको वीडियो वाले option पर click करना है new project पर click करना है और यहाँ पर photo जो अभी आपने bring image creator में से जो photo को download किया था उस photo को यहाँ पर select कर लेना है select करने बाद इसका ratio हमें seven second तर रखना है और इसका background में आप जितना blur रखना चाहें रख लीजेगा मैं third वाले यूज करना हूँ इतना करने बाद आपको यहाँ पर save वाले option पर click करना है frame rate में 60 fps पर click करना है rule version में 180 पर save कर लेना है यहाँ पर थोड़ी देर आप wait कर लीजिगा तब मैं आपको आगे का step बताता हूँ यह जब 100% complete है save वाले option पर click करना है फिर आपको back आ जाना है उसके बाद आपको secure vp download कर लेना है secure vp download कर लीजिए play store से आपको play store पर असानिस मिल जाएगा download कर लेने बाद आपको secure vpn को connect कर लेना है connect करने बाद आपको फिट से back आ जाना है यहाँ पर आपको फिट से open करना है google application गुगल application open कर लीजिए उसके बाद search वाले टैप पे click कर दीजिए यहाँ पर आपको search करना है healing thailand cap cut template search कर लीजिए search करने बाद पहला वाला website जो आएगा जिसका नाम है healing thailand cap cut template link 2024 EC पर आपको click करना है click करने बाद website open हो जब हो जाए आपको थोड़ा सा slow down कर लेना है यहाँ पर जो पहला वाला वीडियो आ रहा है उसके नीचे देखे लिखा है use template in cap cut इसे पर आपको click करना है click करने बाद यह आपको सीधा cap cut टैप में ले जाएगा यहाँ पर जब template open हो जाए आपको click करना use template पर use template पर click करने बाद जिस वीडियो को आपने अभी insert application में create किया था उस वीडियो को यहाँ पर select कर लीजे नेश्ट ओल यह option पर click कीजे यहाँ पर हमारा loading effect हो रहा है यहाँ पर थोड़ी देर आप wait कर लीजेगा तब मैं आपको आगे कर इस्टेप बताता हूं इसके बाद देखें यहाँ पर हमारा वीडियो effect टाउनलोड हो गया है आपको sport वाल यह option पर click करना है quality में आपको 2 के 4 के पर click करना है done पर click हीजे sport without water mark पर click कर लीजे यहाँ पर हमारा वीडियो sport हो रहा है यहाँ पर थोड़ी देर wait कर लीजे तब मैं आपको आगे कर इस्टेप बताता हूं sporting complete हो जाने बाद आपको यहाँ पर done वाले option पर click करना है इसके बाद हमारा वीडियो बन के तयार हो चुका है ऐसे ही धमाकेदार वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को subscribe and bell icon को all पर set कर लीजे thanks for watching and take care good bye